तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back back the welcome और स्वागत है आपका एक बड़ा न्यू गलत सीन से भरे पड़े PUBG mobile gameplay video में। और यार इस मैच में तुम्हारे भाई के मेरे ख्याल से इस सीजन के सबसे ज़्यादा किल हो जाते हैं। और अगर मेरे पास शायद AWM नहीं होती तो सीन कुछ और ही हो रखे होते। खैर फ़िलहाल के लिए यहाँ टेंपल में आए हैं और अभी चार बंदे उतर चुके हैं अपने सामने बिल्कुल।
पर तुम कहाँ हो? क्या है ये?
कोई नॉक है मारो मारो। नहीं। ओ भाई ये भी अच्छा है। यहाँ से आ रहा है।
Enemies ahead!
और यहाँ पे दो टीम के बंदे उतर रखे होते हैं, वो आपस में लड़ते हैं, एक दूसरे को नॉक करके रख देते हैं। फिर मैं आता हूँ और सारी किल चुरा लेता हूँ लगभग। खैर अभी भी कुछ बंदे ज़िंदा हैं और यहीं कहीं टेंपल के अंदर भटक रहे हैं और कुछ बंदे तो निहत्ते पड़े हैं अभी भी, क्योंकि यार यहाँ पे गन उठा चुके थे हर कोई। जैसे इन भाई को देख लो, भाई हमारे भगते हुए ठिलते हैं निहत्ते और नंगे बिल्कुल। और फिर कुछ बंदे ऐसे आते हैं जिन पे गन तो पड़ी होती है, लेकिन वो कोने में छुप के बैठे होते हैं, जैसे ये वाले भाई। अब न जाने यार इन भाई का क्या ही प्लान था, शायद भगने वाले थे इधर से। खैर मैं टाइम पे पकड़ लेता हूँ और छह बंदे आए थे यहाँ पे और शायद छह की छह किल मेरे को मिल जाती है। मजा ही आ गया बिल्कुल। अब देखो यहाँ पे हम ले सकते थे AWM अपनी, हमें बस यहाँ पे पाँच छह मिनट और रुकना था। पाँच छह मिनट ज़्यादा हो गया, दो तीन मिनट और रुकता, ऊपर जाता, AWM मिल जाती। लेकिन देखो जब तक मैं AWM उठाता ना, तब तक यहाँ पे आधे से ज़्यादा बंदे ठिल चुके होते और यार AWM का फायदा नहीं होता कुछ। तो हाँ ऊपर वहाँ टेंपल में जाके लड़ाई करने के बजाय हम बंदे ढूँढने जॉर्ज आ जाते हैं। अब जॉर्ज पास था प्लेन के, तो मेरे को लगा यार क्या पता बंदे आ रखे हों। अब मैं दो चक्कर लगाता हूँ, कोई भी नहीं दिखता, लेकिन तीसरे चक्कर में पूरी टीम सामने आ जाती है बिल्कुल।
वो बंदे। हाँ सर। भाई रिवॉल्वर मिल जाए मिल जाए रिवॉल्वर मिल गई हाँ बस कर। एक भी फायर नहीं मारनी। यहीं पे तो है। लेफ़्ट में इधर।
अबे।
और ये बंदा भी सेम टू सेम मेरी वाली हरकतें करता है। हम इसके पीछे खड़े हैं, तीन तीन बंदे इसके पीछे खड़े हैं, लेकिन भाई हमें ना पेल के अपने बॉट की पेटी बनाते हैं। जान जाए लेकिन पेटी ना जाए। बंदे की जान चली गई लेकिन यार पेटी बना के माना। और यहाँ पे एक किल बॉट की कम हो जाती है मेरी। खैर वो किल हो जाती तो 35 किल हो जाते। खैर उसी के साथ अब निकल लेता हूं मैं पोचंकी की ओर। अब देखो यहाँ पे हम मस्ती मजाक में खेल रहे होते हैं क्योंकि ज़्यादा बंदे हमें मिल नहीं रहे होते। तो हाँ यहाँ ड्रॉप आया है, बिल्कुल ओपन में खड़े होके इसको लूटने लगेंगे हम। और देखो क्या ही गलत सीन होते हैं।
ओ भाई।
लॉल।
अरे यार हुआ क्या?
अरे मिल गया।
What the fuck? यार यार क्या करते हो यार तुम? मैं पीछे आ रहा हूँ, रुक जा, पीछे रह, पीछे रहो, पीछे रहो यार, पीछे रहो, मैं पीछे आ रहा हूँ, बहुत हेल्थ है, पेड़ पे आने दो मुझे।
अब जब भी घर पे रिश्तेदार आते हैं ज्यादातर टाइम क्या सीन होता है, आप उन्हें कुछ खाने का देते हो लेकिन वो नहीं नहीं बोलते रहते हैं। यहाँ पे हमारे भाई सेम वही सीन कर रहे होते हैं।
गया, मैं गया।
यहाँ पे हमारे भाई भी वही रिश्तेदारों वाली हरकत करते हैं। हम बोल रहे थे कि भैया रिवाइव हो जाओ, समोक बना दिया है, लेकिन भाई बोलते हैं नहीं यार मैं तो पेड़ पे ही आके रिवाइव होऊंगा। और इतने में बंदे आ जाते हैं पीछे से। खैर एक को नॉक कर दिया, अब बाकियों की बारी। और इस मैच में कोई भी नहीं चाहता था कि यार मैं ज्यादा किल कर लूं 34 से। जैसे इस नॉक पड़े हुए बंदे को ही देख लो, ये बंदा ओपन में जाके खड़ा हो जाता है और अपनी किल देना चाहता है पोचंकी वाले बंदे को। अब पोचंकी में कोई छत के ऊपर से न जाने कौन सी गन चला रहा होता है, ये भाई उससे ठिलने के लिए ओपन में खड़े हो जाते हैं उसके सामने बिल्कुल। लेकिन यार मैं टाइम पे आता हूँ और किल लेके चल देता हूँ अपनी। देख रहे हो मतलब कोई चाहता नहीं है कि ज़्यादा किल कर लूँ मैं ज़िंदगी में, लेकिन उसके बाद भी तुम्हारा भाई जैसे तैसे करके किल कर ही लेता है। और यार नई AWM की स्किन बहुत काम आती है। अब स्किन ना भी होती तो भी शायद हो जाते, लेकिन हाँ यार स्किन के साथ अलग ही मजा आता है। खैर अब बारी है उस बंदे की जो बंदा मेरी किल चोरी करने की कोशिश कर रहा था। यहीं पोचंकी में बैठे पड़े हैं ये लोग।
अबे इसके छत पे।
वहीं रुकी है। रुके हैं वहीं पे वो।
Enemies ahead!
ग्रीन वाले ग्रीन वाले छत।
अब यहाँ पे मुझे पता चलता है कि हरे वाले छत के ऊपर बंदा बैठा है और यहीं से वो वहाँ दूर फायरिंग भी कर रहा था। अब मैं बस इंतजार कर रहा हूँ कि यार थोड़ा सा दिख जाए बंदा और मैं पेटी बनाऊं उसकी सीधा।
चलो बंदा।
तेरे ऊपर से कूद गया। तो वो अलग है ना वो अलग है अलग स्क्वाड है वो।
अब कौन अलग है कौन नहीं हमको कद्दू फर्क नहीं पड़ता, अपने को बस किल से मतलब है। अब यहाँ जब मैं पहले रश किया था एक गाड़ी पीछे से गई थी। अब मेरे को लगा था यार वो भी थर्ड पार्टी करना चाहेंगे, लेकिन हाँ बचने के लिए वो भी भाग जाते हैं। खैर इसी के साथ पोचंकी भी खाली हो चुका है। अब बस गिने चुने कैंपर बाकी होंगे जिन्हें यार ढूंढने से टाइम ही बर्बाद होगा। तो मैं सोचता हूँ क्यों ना महंगी गन उठा ली जाए। अब यहाँ सामने ड्रॉप हुआ हुआ होता है और ड्रॉप के ठीक नीचे एक गाड़ी खड़ी होती है और यार गाड़ी है तो क्या पता बंदे भी यहीं बैठे हों।
है वहाँ पे मुझे कुछ नहीं दिख रहा। नहीं दिखी मुझे गाड़ी। मुझे सिर्फ़ स्मोक दिख रहा है और कुछ नहीं।
अब इसी के साथ मैं एक बंदे को नॉक कर चुका हूं और उसकी पेटी बनाने के लिए जाने वाले हम लोग। और यार अभी तक मेरे को सिर्फ एक ही बंदा दिखा था। अब उस बंदे की पेटी बनाने में हमको घंटों लग जाते हैं, लेकिन उसके बाद भी कोई गोली नहीं चलाता। तो मेरे को लगता है ठीक है भाई ड्रॉप उठाओ और निकल लो यहाँ से, कोई है नहीं बचा हुआ। लेकिन जैसे ही हम गाड़ी लेके जा रहे होते हैं आगे की ओर, पीछे से गोलियां चलना चालू होती हैं।
हो।
अब बंदे लोग यहीं रिच के नीचे बैठे हुए थे, लेकिन यार अपने टीममेट को बचाने के लिए कुछ भी नहीं करते वो, और तब गोली चलाते हैं जब हम निकल रहे होते हैं।
ये रहा इस पत्थर पे।
Enemies ahead!
एक और है शायद उसके पीछे।
और यहां पर एक नहीं दो दो बंदे बैठे पड़े हैं, दो दो बंदे, यानी कि ये दोनों बंदे पहले से यहीं बैठे हुए थे। और यार जब हमने इनके टीममेट की पेटी बनाई ऊपर, ये लोग बैठ के बस मजे ले रहे थे पेटी का। खैर इसी के साथ इन दोनों की भी पेटी बना जाते हैं। और जहां तक मेरे को लग रहा है इनका आखिरी बंदा यहीं कहीं लेट रखा होगा और वो भी मजे ले रहा होगा पेटी बनने का। खैर वो तो मिलता नहीं तो हम निकल लेते हैं बाकी बंदे ठिलाने। अब मेरे को स्कूल पे कोई नहीं दिखता, रोजॉक पे कोई नहीं दिखता, तो मैं सोचता हूँ यार क्या पता अपार्टमेंट में बैठे हो, महंगे बिल्डिंग में बैठे हो बंदे, तो हाँ गाड़ी लेके वहां चल देते हम लोग।
बेचारे की ये देख।
वो बारी है। लेट गए।
Enemies ahead!
अबे वही तो बोला।
अब यहाँ पे चार पाँच इतनी बड़ी बड़ी बिल्डिंग पड़ी है। ये बड़ी बड़ी बिल्डिंग छोड़ के एक बंदा पेड़ पे कैंप कर रहा है। यार खतरनाक ही लोग होते हैं बिल्कुल। खैर जल्दी से मैं अंदर जाता हूँ और यहाँ पे ओपन में खड़े रह के गोलियाँ चलाना एक बेवकूफ़ी में बदल जाता है। खैर हमारे भाई पीछे ही खड़े होते तो हाँ बच जाता हूँ फ़िलहाल के लिए। अब सामने से भी एक बंदे के फुट स्टेप आए थे, वो सामने घर पे घुसा था।
कूद के आया कोई।
कूदा।
और ये होते हैं सच्चे टीममेट। वो बंदा छत से कूदा, छत से कूद के डैमेज लिया और सीधा रिवाइव करने चला गया। ये होती है दोस्ती। खैर अब पेटी बनेगी दोनों की।
ओ ओ ओ ओ ओ।
लॉल। इस बार तो मैं भी डर गया अभी।
ओ यार।
और मैं नहीं समझ पा रहा हूँ कि आखिर क्यों ऐसी गंदी हँसी, ऐसी भयानक हँसी आखिर क्यों कोई हंसेगा। और इसकी वजह से पहली बात मेरे को नींद नहीं आने वाली। ये हँसी सुन लिया मैंने, उसके ऊपर से नींद अगर आ भी गई तो यार जो सपने होंगे ना वो सोने नहीं देंगे मुझे। खैर यहाँ पे ये टीम भी सफाया हो जाता है, इस टीम का भी सफाया हो जाता है और यहीं पे एक कैंपर बैठा है बगल में।
वो देखो आ जा रहा है।
ड्रॉप पे जा रहे हैं चल जल्दी।
Enemies ahead!
वो बंदे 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 इसमें।
Enemies
अपार्टमेंट में। हाँ।
और अभी अभी यहाँ पे चार बंदों की पेटी बनाई। मेरे को लगा यार मामला खत्म हो गया होगा,
नेट।
लेकिन मामला खत्म नहीं हुआ है। यहीं सामने कमरे के अंदर एक बंदा बैठा पड़ा है और यार ये न जाने कितने घंटों से कैंपिंग कर रखा होगा और इसको जल्दी पकड़ना होगा क्योंकि आगे ड्रॉप गिरा है और वहाँ पे दबा के बंदे हैं।
हाँ मर जा
छत पे।
कूद गया। आगे दे आगे दे।
और यहाँ पे मेरे को सिर्फ और सिर्फ एक चीज का डर था, कहीं इस अकेले बंदे के चलते यार मेरी आगे की चार पाँच किल कम ना हो जाए। तो हाँ, इससे पहले कि वो लोग आपस में लड़के ठिल जाएँ बिल्कुल, हम गाड़ी पे बैठते हैं और अब सीधा रस करने जाते हैं और चार के चार बंदे जिंदा हैं उधर पे अभी।
ऊपर लेना पहाड़ी पे।
ऊपर ले रहा है।
हाँ
वो नॉक रहा।
गलत गलत। पत्थर पे जा पत्थर पे जा। मैं स्मोक डालता हूँ। कहाँ बना है?
इधर है इधर है स्मोक के पीछे आ जाओ।
Enemies ahead.
ये रहा मेरे पे।
पीछे से बंदे पीछे से पीछे से। अबे नहीं है स्मोक स्मोक नहीं है स्मोक नहीं है।
कर रहा हूँ कर रहा हूँ कर रहा हूँ कर रहा हूँ।
और यार ये जो समोक और झाड़ी में एडजस्ट कर करके स्क्वाड वाइप करी, उसके लिए एक लाइक ठोकना मत भूलना यार, ठोक दो, खाता पाई कर दो, बस नीला कर दो लाइक के बटन को। खैर इसी के साथ यहाँ पे मुझे ए डब्ल्यू एम प्लस ग्रोजा मिल जाती है और यार ए डब्ल्यू एम प्लस ग्रोजा मिल जाए और चिकन ना हो जिंदगी में, ऐसा बहुत बहुत ही कम होता है। और जैसे ये दो गन मेरे को मिलती है ना, जिंदगी में चौड़ चार गुना बढ़ जाती है। अब देखो मैं बिल्कुल ओपन में भागे जा रहा हूँ, कोई डर ही नहीं है किसी बात का, और सामने ही बंदा लेटा है।
ये रहा आगे।
तुम्हारे साइड आ रहा है तुम्हारे साइड आ रहा है।
अब ये तो ठिल गया इस पार वाला सांप, लेकिन नदी के उस पार भी बंदे बैठे पड़े हैं और एक बंदा उस पेड़ के पीछे बैठा है ठीक।
अबे इसके पीछे है इसके पीछे ही है।
Enemies ahead.
और इस मैच में स्नाइपर वर्सेस स्नाइपर बहुत ज्यादा देखने को मिलता है। आखिरी बंदे पे भी एम टू फोर होती है। खैर अभी एक सामने बंदे पे कार 98 पड़ी है।
वो
मेरे पे।
अब यहाँ पर मैं सामने नदी पार वाले बंदों से पंगे ले रहा होता हूँ, लेकिन उतने में ही कोई पीछे से एम फोर चिपका देता है। और दिक्कत की बात यह थी यार कि लाल बिंदु भी गायब हो गया था मेरा। खैर अपने टीममेट से मैं हथियार लेता हूँ वो, और हर चीज होने के बाद भी मैं ऊपर में खड़ा हूँ अभी भी। सामने बंदे हैं, नदी पार बंदे हैं, गोली भी चल रही है अपने पे, लेकिन उसके बाद भी ओपन में भटक रहा हूं मैं।
क्या करना है इस सामने वाले घर को? अबे यार अबे कहाँ है ये?
वो रहा इस पे वो रहा इस पे।
Enemies ahead.
मार दिया मैं।
बहुत गलत स्मोक मार रहा है।
और अब मैं बोलता हूँ कि यार अगर ज़्यादा चौड़ में रहे ना अभी भी तो यार पेटी बनते टाइम नहीं लगेगा। तो हाँ सामने घर खाली पड़ा होता है तो हम इसके अंदर घुस जाते हैं। अब यहाँ घुस के मैं उस बंदे को पेलने की कोशिश करता हूँ, लेकिन यार जैसी भाई को मैं एक ए डब्ल्यू एम चिपका देता हूँ, भाई गायब हो जाते हैं वहां से। और उसी के साथ साथ एक गाड़ी आ जाती है बगल वाले घर के अंदर। तो हाँ मेरे को अभी दो जगह देखना है और खड़ा हूं मैं बिल्कुल छत के ऊपर, तो कोई भी पकड़ सकता है यहाँ पे मेरे को।
ओ भाई।
नेट से पीछे रहना
अबे फिर से पड़ेगी।
अब मेरे को अच्छे से ये बात पता होती है कि यार अगर मैं छत पे खड़ा रहूँगा तो मेरे को गोली पड़ेगी पड़ेगी, लेकिन उसके बाद भी ढीठता देख रहे हो यार। मैंने बोला AWM चलानी है तो ऊपर ही खड़ा होना होगा। तो हाँ, AWM से एक और बंदा मैं साफ कर चुका हूँ। अब बस गिने चुने दो ही बंदे बाकी हैं और एक बंदा तो सामने घर के अंदर छुप के बैठा है और दूसरे भाई कहीं दूर से स्नाइपर चला रहे थे। दोनों को पकड़ना है।
दूसरा वाला भाई।
अब हमारे भैया ने ऊपर कैंपिंग लगा दी है। अब मैं सीधा भगते हुए जाऊँगा तो यार पेटी भी बन सकती है, तो मैं इंतजार करता हूँ सही टाइम आने का।
मैं जाऊँ? मेरे छटका दी। अबे जोन आ रहा है भाई नीचे क्या इजी है?
एक तो
नीचे निकल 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 वहाँ से।
नीचे नेड है।
आ जल्दी जोन जाना है लास्ट बंदा है वैसे भी।
ओ ऊपर के साइड है।
अब हमारे भाई ऊपर कमरे में बैठे होते हैं, भैया ने खींचा नेट और यार मेरे को आवाज नेट की आ जाती है तो मैं सीधा अंधा रस कर देता हूँ। उसके बाद नेट फटता है और मैं नीचे आ जाता हूँ। अब एक आखिरी बंदा बाकी है जो कि उस घर के छत पे चढ़ के बैठा है और यार यहाँ पे स्नाइपर वर्सेस स्नाइपर होगा।
पता नहीं।
अब हमारे आखिरी भाई फंस चुके हैं और ज्यादा कुछ कर नहीं सकते। हम तीन बंदे जिंदा हैं और वो एक अकेला बंदा जिंदा है और यहाँ पे यार नाचना गाना चालू हो जाता है। खैर बस अभी इंतजार चल रहा है कि यार वो थोपड़ा दिखाए और गलती से हेडशॉट चिपका दूं मैं उसके बस।
सैड रितेश भाऊ।
और इसी के साथ चिकन चुकन हो जाता है। अब भैया पे भी एम टू फोर पड़ी थी, भाई पीक करते हैं बिल्कुल हल्का सा, लेकिन यार उतनी पीक काफी थी मेरे AWM के लिए। खैर उसके बाद मैं अपनी किल की तरफ देखता हूँ और यार मजा ही आ गया। 34 किल हो चुके होते हैं और इसी के साथ चिकन चुकन भी हो जाता है। तो बस भाई लोग यार आज के वीडियो में इतना ही। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जाते जाते इस चिकन के लिए और ये 34 किल गेम प्ले के लिए एक लाइक ठोकना मत भूलना, और अगर आप यहाँ पे नए हो तो करो सब्सक्राइब और भी ऐसे गलत सीन वाले गेम प्ले और सस्ती कमेंट्री के लिए। और यार जाते जाते वॉम्प ऐप को चेकआउट करना मत भूलना, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में होगी बिल्कुल टॉप में। तो कल मिलते हैं यार, बाय बाय।